तो ट्रांसफॉर्मेशन की बात हो रही है, लाप्लेस ट्रांसफॉर्म, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्म होता क्या है, जैसे आ, एक एग्जांपल पहले समझते हैं कि क्या है। फॉर एग्जांपल कि आपने ना अपने घर से let's say Mumbai जाना है, फ्रॉम your home किसी बहुत बड़ी बिजनेस डील के लिए। आपने होम टू मुंबई जाना है, अपने घर जहाँ कहीं पर भी आपका घर है वहां से आपको एक मुंबई जाना है एक बहुत बड़ी बिजनेस डील के लिए। और मान लेते हैं कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है जो आपने लेके जाना है उस बिजनेस डील को पूरा करने के लिए। आपका होम है जे एंड के में और मुंबई है महाराष्ट्र में। तो आपको सपोज एक बहुत बड़ी अमाउंट लेके जानी है, अराउंड let's say आपको उस बिजनेस डील के लिए फिफ्टी लाख रुपीस लेके जाने हैं। अब it is not possible कि आप उस फिफ्टी लाख रुपीस को आ, अपने हाथों में या अपने बैग में डाल के लेके जाएं, ठीक है, सिक्योरिटी रीजंस और अदरवाइज भी बहुत सारी चीज़ें रहती हैं ना। तो आप उसको ट्रेन में लेके जा सकते हैं, आपको एयरपोर्ट पे भी जाएंगे, बाई एयर भी जाएंगे तो भी आपको बहुत सारी चीज़ों के आंसर्स देने पड़ेंगे। So it's very very difficult. तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग घर के में हम लोगों ने एक अपना एक खाता खोला हुआ है, उस bank में हम लोगों ने पैसे जमा कर दिए जो हमें लेके जाने, एंड then हम लोग यहाँ से फ्लाई किया या जैसे भी ट्रेवल किया मुंबई के, और मुंबई जाके हम लोगों ने दोबारा से उस पैसे को निकाल लिया। तो पहले हमने फिफ्टी लैक्स की जो हमारे पास हार्ड मनी थी, मतलब in the shape of notes and currency, हमने उसको कन्वर्ट कर दिया सॉफ्ट मनी में। एंड then वहां जाके हमने दोबारा से उस पैसे को निकलवा लिया, again converted into hard money, and then हम लोगों ने अपनी बिजनेस डील कंप्लीट की और हम लोग वापस आ गए। अब हुआ क्या इस सारे प्रोसेस में, if you see, तो हमने पहले हार्ड मनी को सॉफ्ट मनी में कन्वर्ट किया, फिर सॉफ्ट मनी को दोबारा से वहां जाके हार्ड मनी में कन्वर्ट किया।
कहने का मतलब ये है कि हम लोगों को अगर एक चीज से कन्वर्ट करना आना चाहिए तो हमें उसका इन्वर्स भी आना चाहिए। यानी हम लोग अगर पैसा जमा करना जान रहे हैं या आता है हमें, तो हमें पैसा निकालना भी आना चाहिए। That is called the transformation, that is the real use of transformation, right. तो इसी तरह से हम लोग एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे हमारी डे टू डे लाइफ में अभी क्या हुआ, अभी अगर सबने देखा कि there was Olympics in Tokyo, right, in Japan, और आप इंडिया के अलग अलग कोने से उस ओलंपिक्स को देख रहे थे, जो लोग भी देख रहे थे। तो क्या हुआ, वहां पे जो टोक्यो है, टोक्यो में उन लाइव पिक्चर्स को सिग्नल्स में कन्वर्ट किया गया। वो सिग्नल्स जो थे वो ऑफ कोर्स ट्रांसमिट हुए, सैटेलाइट के पास गए, सैटेलाइट ने उसको वापस धरती पे भेजा और इंडिया में उसको उस ट्रांसमिशन को रिसीव किया गया और उस ट्रांसमिशन को रिसीव करने के बाद उसको दोबारा से पिक्चर फॉर्म में आपके सामने प्रेजेंट किया गया थ्रू your television. तो इस तरह के एग्जांपल्स हैं हमारे पास जो हमें बताती है क्या कि ये जो है ये ट्रांसफॉर्म हो रहा है। हमने सिग्नल को पहले आ, क्या किया, ट्रांसफॉर्म किया पिक्चर को सिग्नल में, सिग्नल को ट्रांसमिट किया, फिर वापस उसको सैटेलाइट तक पहुंचाया, सैटेलाइट ने उसको आगे दोबारा से ट्रांसमिट किया टुवर्ड्स that, and then हमने दोबारा से उसको पिक्चर में कन्वर्ट कर लिया। तो इस इस प्रोसेस को हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं कि हम लोगों ने एक चीज को, जैसे आपके घरों में आप लोग, आप भी जो मेरे पास पढ़ रहे हैं, हम लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, we are we are actually connected through internet. But internet है क्या, अगेन आपके घर पे या आपके मोबाइल के ऊपर एक डिवाइस है या एक हार्डवेयर रहता है जिसको हम मॉडम बोलते हैं, that is model modulator and demodulator. तो अब सिग्नल्स को मॉड्यूलेट करता है और डीमॉड्यूलेट करता है, and that is called transformation. So this is how it is transformation actually work. Now Laplace transformation को आपने बड़े ध्यान से देखना है। छोटी सी पहले एक डेफिनेशन देखेंगे इसकी, ठीक है, लोग करना। तो हम लोग यहाँ पे इसकी एक डेफिनेशन देखेंगे। हम कहते हैं let F of t be a function of t defined for, that is for real values, then then Laplace transform of f of t given as, इसको हम इस तरह से लिखते हैं, L of is equals to, और इसको f of s से भी डिनोट करते हैं, is defined by, इसके लिए एक फॉर्मूला है जो हम लोग लेके चलते हैं और हमने इसी को ही is equals to integration zero to infinity e raise to power minus s t f of t d t। ये हमारे पास इसका एक बेसिक फॉर्मूला है, तो इसको हम लोग हमेशा ध्यान में रख के चलते हैं। तो जब हम लैपलेस ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं तो हमारे पास ना कुछ बेसिक फॉर्मूलाज हैं। Number one, ये हम जो भी पढ़ रहे हैं ना, ये आपको घर पे आज जरूर और जरूर रिवाइज करना है, क्योंकि हाथ में तभी आएगा जब आप इसको रिवाइज करेंगे। अब देखिए, जैसे ये हमारे पास दिया हुआ है तो हम इसका इनवर्स भी साथ में देखेंगे। This implies that number two, यानी जैसे हम लोग को डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे का इनवर्स है ना, वैसे यहाँ पे हम लैपलेस इनवर्स की भी बात साथ साथ ही कर लेंगे, right. The next is similarly L of t raise to power n is equals to, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एल इनवर्स ऑफ, चलिए इसके इनवर्स की हम बाद में बात करेंगे, L of sine A t is equals to a square upon a square नहीं, a upon s square plus a square.
L of cos A t is s upon s square plus a square. ये नोट करना आपने साथ साथ। ये है sine of hyperbolic function of a t is a upon, बाकी सब सेम रहेगा, ये s square minus a square हो जाएगा, ये आ जाएगा s upon s square minus a square. तो आप इतना नोट करिए जी, फिर इसके आगे बात करता हूँ मैं आपसे। चलिए जी, हमारा पहला क्वेश्चन है, इसमें अपना एक और नई चीज सीखेंगे आज। This is, हमें प्रूव करना है Laplace of one is equals to one upon s, ये हमें प्रूव करना है। तो हम लोगों ने पढ़ा Laplace of f of t is equals to zero to infinity integration of e raise to power minus s t into f of t d t. अब आपके पास एफ ऑफ टी की जगह पे क्या आएगा, वन आ रहा है, e of minus s t into one, e raise to power minus s t d t. अब ये जो है ना जीरो और इन्फिनिटी जो दिया गया है, ये इसकी लिमिट्स हैं। ये लिमिट्स को कैसे यूज करते हैं, इन्फिनिटी वाली साइड जो ऊपर वाली साइड है उसको हम अपर लिमिट बोलते हैं और नीचे वाली साइड को लोअर लिमिट बोलते हैं। हम लोग पहले इंटीग्रेशन फाइंड आउट करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग upper limit minus lower limit use कर लेते हैं। मतलब जहां पे इंटीग्रेशन में एक बार अपर लिमिट लगाएंगे, एक बार लोअर लिमिट लगाएंगे और फिर दोनों वैल्यूज को माइनस कर देंगे। तो पहले आप इंटीग्रेशन लिखें, this is e raise to power minus s t upon d by d t of minus s t रहेगा, ये इन्फिनिटी टू जीरो इसको ऐसे लिखा जाएगा।
L of one is equals to, इसी तरह से याद आएगा e raise to power minus S t upon minus s and ये इंफिनिटी टू ऐसे आ जाएगा। इसको हम लिखेंगे L of one e raise to power minus s into infinity upon minus s minus e raise to power minus s into zero upon minus s। ये आपके पास आ जाएगा L of one is equals to e raise to power minus infinity upon minus s and यह आ जाएगा e raise to power zero upon minus s। अब देखेंगे ये जो e raise to power minus infinity है, इसको हम लोग one upon minus s into e raise to power infinity लिखेंगे, minus one upon minus s लिखेंगे। अब since e raise to power infinity is equals to infinity, therefore one upon e raised to power infinity is one upon infinity equals to zero. So L of one हमारे पास क्या बन जाएगा, this will be zero minus one upon minus s and L of one का वैल्यू हमारे पास आ जाएगा वन upon s। तो this is the answer for us. तो ये हम लोगों ने एक फॉर्मूला लिखा था जिसको हम लोगों ने प्रूव कर दिया, ठीक है। आप इसको ना खुद से पहले साथ में नोट करेंगे, अभी पहले नोट करेंगे, I wait and then I will go for another proof of the formula. शाबाश, जल्दी से नोट करेंगे। Now the second one is L of e raised to power at is equals to one upon s minus a.
ठीक है, अभी आप यहाँ पे देखें तो again we know L of f of t is equals to zero to infinity e raised to power minus st into f of t dt। हम जो भी फॉर्मूलाज निकाल रहे हैं ना वो इसी को ही यूज करके हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं। यही चीज हम लोगों ने एक्चुअल में यूज करके फाइंड आउट कर रहे हैं। ठीक है, तो आपने ये देखना है कि ये आपके पास क्या आ गया, this is zero to infinity e raise to power. Now हमारे पास क्या आएगा, L of e raise to power a t। अब बाकी सब चीजें सेम रहेंगी, जहां जहां पे एफ टी है वहां वहां पे in case of multiplication if bases are same powers are added। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास इसको हम ऐसे लिख सकते हैं minus s plus a into t d t. Now अब हम इसको ना वैसे ही इंटीग्रेशन करेंगे जैसे हम लोगों ने पहले इंटीग्रेट किया हुआ है, सिंपली वैसे ही। कैसे? It is equals to e raise to power minus s plus a t upon d by d t of minus s plus a t, और इसकी जो लिमिट्स है वो है इंफिनिटी से जीरो। ये हमारे पास क्या जाएगा, this will be written as L of e raise to power a t is equals to e raise to power minus s plus a into t whole divided by minus s plus a। अब हम इसमें लिमिट्स अप्लाई कर देंगे, is equals to e raise to power minus s plus a into infinity whole divided by minus s plus a minus e raised to power minus s plus a into zero upon minus s plus a. Now इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम लिखते हैं ऐसे L of e raised to power a t minus e raised to power minus infinity s minus a ऐसे लिख देते हैं upon minus s plus a, और ये आ जाएगा हमारे पास minus e raise to power zero, इसका भी माइनस कॉमन ले लीजिए तो s minus a. Now L of e raise to power a t ये हमारे पास आ जाता one upon e raise to power infinity into minus s plus a, क्योंकि infinity into anything is infinity. And uh, ये हमारे पास क्या बन जाएगा, minus one upon minus of s minus a. Again वही है, since e raised to power infinity is equals to infinity, e raised to power one upon e raised to power infinity is one upon infinity is equals to zero. So therefore L of e raised to power eighty is equals to क्या बनेगा, ध्यान से देखना, ये भी हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन ये zero upon minus s plus a, minus minus plus हो जाएगा one upon s minus a, और ये बन जाएगा आपके पास L e raise to power eighty is equals to one upon s minus. तो यही हम लोगों को प्रूव करना था। काइंडली नोट करिए इसको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। फिर बात करता हूँ आपसे आगे। अब आपको जो मेन इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ध्यान देनी वो ये है कि जैसे यहाँ पे एटी दिया गया ना ए, तो यहाँ एस माइनस ए आ रहा है, मतलब ऑपोजिट साइन में आ रहा है। यानी अगर हम लोग इसकी एग्जांपल देखें, लैपलेस ऑफ अगर सपोज आपसे बोला गया है e raise to power three t, तो this is one upon s minus three हो जाएगा। एंड आल्सो ये आपको डायरेक्टली इस तरह से यही अप्लाई करना है। And this also implies that कि अगर लैपलेस इनवर्स ऑफ अगर आपको one upon s minus three होगा तो ये आपके पास e raise to power three t आ जाएगा। सिमिलरली अगर आपसे Laplace of e raise to power minus seven t बोलता है तो ये आपके पास one upon s plus seven आ जाएगा। और इसका इनवर्स अगर हम देखेंगे, Laplace of inverse of one upon seven plus s plus seven, तो ये ई रेज टू पावर यहाँ प्लस है तो इधर माइनस सेवन टी हो जाएगा। ठीक है जी। तो आपने इसको डायरेक्टली इस तरह से आप बात करके चल सकते हैं इसको, राइट।
तो आपने ये जो हमने पढ़ा है ये इसको आप आज रिवाइज करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा ध्यान देने वाला है, थोड़ी सी नई चीज़ है, तो इसको आज हम इतने रखते हैं। तो आप इसको ना गो थ्रू करिएगा, प्रॉपर देखिएगा, समझिएगा, एंड then कल हम इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। तो आज इतने रखते हैं, कल आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए इजाज़त दें मुझे। God bless you all, keep on studying, keep on working hard, and जय हिंद।